हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज मुझे कहीं जाना है। आ, हमारे यहाँ एक फ़ंक्शन हो रहा है तो बस आज मैं video में आपको कोई एडिटिंग और कोई थंबनेल और कोई डिस्क्रिप्शन नहीं सिखा रही हूँ। आज मैं जस्ट एक मस्ती के मूड में हूँ और मैं तैयार कैसे होकर कैसे उस फ़ंक्शन में जा रही हूँ बस इसी की आपको तैयारी दिखा रही हूँ क्योंकि बच्चे अभी स्कूल जा चुके हैं घर में कोई नहीं है और मैं फुर्सत में हूँ तो मैंने सोचा क्यों ना ये वीलॉग ही पहला अपना डाल दूँ। तो बस मैंने एक साड़ी पहन ली है और अब मैं थोड़ा सा अपना हल्का फुल्का मेकअप करूँगी जैसा मुझे आता है और थोड़ी सी ज्वेलरी पहनूँगी और फिर लंच की थोड़ी सी तैयारी को सेट करके मैं जाऊँगी क्योंकि लंच से पहले मैं आ जाऊँगी। तो चलिए अब थोड़ी सी और तैयारी करते हैं। तो फ़ोन मैंने फ्रेंड्स यहाँ सेट कर दिया है और अब मैं अपने फेस पर थोड़ी सी क्रीम लगाऊँगी, थोड़ा सा प्राइमर लगाऊँगी और फिर अपना हल्का सा मेकअप करूँगी। तो मैं कलर बार का ही प्राइमर यूज़ करती हूँ जनरली और इससे स्वेटिंग बहुत कम होती है तो आप ट्राई कर सकते हैं। रोज़ाना आपको कुछ ना कुछ सिखाती हूँ तो आज सोचा हल्का सा यही सिखा देती हूँ। ऐसे मैं बहुत बड़ी एक्सपर्ट नहीं हूँ। तो ये मैंने अपना प्राइमर जो है लगा लिया है। जब भी आप मेकअप करें ना तो प्राइमर ज़रूर लगाया कीजिए। अब मैं अपना हल्का सा लाइट वाला ये फाउंडेशन लगाऊँगी। ये क्रीम है फ्रेंड्स सुनीसा कोरियन और उसके ऊपर हल्की सी ये सीसी। इनको मिक्स करके फ्रेंड्स मैं लगाती हूँ, मैं एक फाउंडेशन नहीं लगाती हूँ। तो अब हल्का सा इसको मैं टचअप कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने फाउंडेशन की एक कोटिंग कर ली है हल्की सी, बहुत ज़्यादा नहीं की है। देखिए सिंपल ही है, बहुत ज़्यादा मेकअप गर्मी में अच्छा भी नहीं लगता है। तो ये देखिए, और अब मैं अपना, क्योंकि मेरी साड़ी आज ग्रीन कलर की है तो मैं ग्रीनिश और इसके बॉर्डर से मैच करता हुआ लाइनर और आई शेडो लगाऊँगी। तो जहाँ मैं रहती हूँ ना फ्रेंड्स, उस रूम में एसी चल रहा है अभी, तो वॉइस में थोड़ा डिस्टर्बेंस आ रहा था तो मैंने सोचा वॉइस ओवर करूँगी। तो यहाँ पर कुछ नहीं कर रही फ्रेंड्स, मैंने सिंपली पिंक कलर का लाइनर लगाया है और ये मेरा थोड़ा सा ब्लूइश ग्रीनिश कलर का लाइनर है और ये मैं वेस्ट साइड से लेकर के आई थी और इसको अब मैं लगा रही हूँ। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी आईज़ लग रही है मेरी, ये देखिए ग्रीन ग्रीन। तो चलो ये भी हो गया है और अब मैं अपनी मैचिंग के थोड़े से इयरिंग पहनूंगी। तो जो गोल्ड के मैंने पहने हुए हैं, छोटे छोटे बालियाँ ही पहनती हूँ मैं, उसे मैंने उतार दिया है। और ये देखिए टर्कॉइज शेड का मेरा इयरिंग है, जस्ट साड़ी का बॉर्डर का मैच हो रहा है और मैं उसी को पहन रही हूँ। आज फ्रेंड्स फुर्सत से तैयार हो रही हूँ, वैसे तो मैं फटाफट होती हूँ बट सोचा इसको वीलॉग बना करके डालूंगी। और ये मैंने एक छोटा सा नेक पीस पहना है, ये देखिए, और अब मैं लगाऊँगी अपनी लिपस्टिक। तो बस साड़ी के साथ हल्की सी रेडिश ऑरेंज वाली शेड मैंने यूज़ की है। जनरली मुझे पिंक कलर बहुत पसंद है और जब मैं तैयार होगी ना फ्रेंड्स तो ये नेक पीस मुझे थोड़ा जमा नहीं, तो मेरे पास एक और नेक पीस भी था और मेरी बेटी रात में यही बोल रही थी आप ये पहनना, <laughs> बट मैंने कहा नहीं नहीं ये बहुत हैवी हो जाएगा, बट वो सही बोल रही थी, ये थोड़ा ठीक नहीं लग रहा था, ईयरिंग के साथ भी मैच नहीं हो रहा था, तो मैंने ये वाला नेक पीस ले लिया है। और होता है ना फ्रेंड्स, कई बार लेडीज़ डिसीज़न लेने में हमेशा गड़बड़ा जाती हैं, तो बच्चे बहुत हेल्प करते हैं। तो बस ये मैंने पहन लिया है और अब मैं लगा रही हूँ एक छोटी सी बिंदी। जनरली फ्रेंड्स मैं बिंदी वगैरह नहीं लगाती हूँ और आज साड़ी पहनी थी तो सोचा लगा लेती हूँ। और अब मैं अपने बाल ठीक कर रही हूँ। वैसे तो फ्रेंड्स मैं अपने घर के बाहर जाके कॉम करती हूँ अपने गार्डन में, क्योंकि इतने बाल मेरे टूटते हैं, पूरे घर में बाल ही बाल हो जाते हैं और टाइल्स पर तो और दिखते हैं। तो सुलझा के तो मैं बाहर आ गई थी, बस जस्ट कॉम आपके लिए दिखाया है मैंने मार करके। और ये मैं साइड में बस थोड़ा सा ट्विस्ट करके पिन लगा रही हूँ इस तरीके से। ज़्यादा मुझे हेयर स्टाइल तो फ्रेंड्स बनाना आता नहीं है, बीच में बाल कटवाए थे, बहुत झड़ रहे थे तो अब बढ़ गए हैं। और पार्लर जाने का तो बिल्कुल टाइम ही नहीं है। पार्लर क्या फ्रेंड्स, मुझे तो आराम से अपने लिए कुछ करने का भी टाइम नहीं मिलता कभी-कभी, तो केक का ऑर्डर और ये। और आज भी फ्रेंड्स दोपहर में केक बनाना है, उसकी video आपको Taramadhu ki rasou पे मिलेगी।
और हाथों में पहनने के लिए फ्रेंड्स देखिए रात में ही मैंने अपना सेटअप कर लिया था कि मुझे ये पहनना है, एक हाथ में मैं ये पहनूंगी और एक हाथ में मैं अपनी स्मार्ट वॉच पहनूंगी। तो
तो आज तो बिल्कुल मैं हीरोइनों की तरह फ्रेंड्स तैयार हो रही हूँ, जैसे वो लोग वीडियोस मूवीज़ में दिखाते हैं ना। तो ये बस तीन बैंगल मैंने डाली है, एक हाथ में स्मार्ट वॉच पहन ली है और लीजिए मैं अपने फंक्शन के लिए रेडी हो गई हूँ। और एक छोटी सी मेरे पास देखिए रिंग है, इसको भी मैं पहन लेती हूँ। और ये मैंने पहन लिया अपने स्लीपर।
तो देखिए फ्रेंड्स मैं तैयार हो चुकी हूँ जाने के लिए और अब मैं थोड़ा सा पाँच मिनट वेट करूँगी। मेरी दो फ्रेंड्स आने वाली हैं और उनके साथ मैं उस इवेंट में जाऊँगी, तो मैं अभी आपको लेके भी चलूँगी। और उनके आने के बाद फ्रेंड्स दो तीन फ़ोटोज़, दो छोटी छोटी क्लिप्स वीडियोज़ की मैं अपने गार्डन में भी शूट करूँगी। जब भी मैं तैयार होती हूँ तो एक दो फ़ोटो ज़रूर लेती हूँ। तो अभी दो मिनट वेट करते हैं उनके आने का और फिर मैं आपको उस इवेंट में लेके चलती हूँ।
तो मेरी फ्रेंड्स फ्रेंड आ गई है एक, दो आनी थी पर एक ही आई है, दूसरी तैयारी नहीं हुई थी। तो यहाँ पर मैंने उनको बोला थोड़ी सी मेरी video की क्लिप्स ले लो, थोड़ी सी फ़ोटोग्राफ ले लो, कुछ मैंने उनकी भी खींची। और अब हम निकल गए हैं उस फंक्शन के लिए। और जहाँ हमें आना है फ्रेंड्स वो है हमारा बीएसएफ का बावा डे, जो कि हर साल हम 18 सितंबर को मनाते हैं। इसी तरीके से जितने भी हम ऑफिसर, जवान और जितनी भी हमारी प्रहरी संगनियाँ होती हैं वो सब मिल कर के यहाँ एक हॉल में आते हैं, इवेंट को सेलिब्रेट करते हैं, कॉम्पिटिशन्स होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं और फिर लंच के साथ वो पूरा प्रोग्राम ख़त्म होता है। तो यहाँ पर उसी की तैयारियाँ देखिए चल रही हैं। यहाँ पर हमने इनके लिए बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज़ किए हैं, मेहंदी कॉम्पिटिशन है, तंबोला है, जो बेस्ट तैयार होके आएगा उसको क्वीन का ताज भी पहनाया जाएगा। तो बस हम मिलकर यही अभी कोशिश कर रहे हैं कि वो लोग जैसे ही आएंगे इवेंट स्टार्ट होगा, क्योंकि आज ना कुछ बच्चों के एग्ज़ाम भी थे तो उन्होंने बोला था हम साढ़े ग्यारह तक आएंगे। और जो जवान फ्रेंड्स किसी कारणवश शहीद हो जाते हैं तो उनके घर वालों को भी बुला करके यहाँ हम फैसिलिटेट करते हैं, उनको गिफ्ट्स वगैरह देते हैं, उनको पूछते हैं कि अगर आपको कोई दिक्कत है तो हमें बताइए। और यहाँ पर देखिए जो बेस्ट ड्रेसअप होके आया उसका कंपटीशन स्टार्ट हो गया है, सभी स्टाइल से आ रही हैं एक एक करके।
ये लोग पहले अपना नाम देते हैं और फिर उस हिसाब से थीम के हिसाब से तैयार होके आते हैं। तो यहाँ पर जजमेंट इनका हो गया है और एक दो फ़ोटोग्राफ्स भी हमने क्लिक की ताकि हम इसे आगे फॉरवर्ड कर सकें। ऑफिशियली जाती हैं फ़ोटोग्राफ्स। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो हमारी सीनियर थी उन्होंने कहा हम भी थोड़ा सा एंटरटेन करते हैं, तो हमने भी एक छोटा सा फैशन शो किया, ये देखिए। तो मैंने अपना ये मोबाइल अपनी फ्रेंड को दे दिया कि भाई मैं आ रही हूँ, मेरा भी बना लीजिए। तो बस जस्ट ऐसे ही, मुझे ज़्यादा तो कुछ आता नहीं है फ्रेंड्स, <laughs> पता भी नहीं था कहाँ खड़ा होना है, तो किसी ने बताया यहाँ आपको खड़ा होना है। ऐसे ही हमने कुछ थोड़ी सी मस्ती के पल गुजारे यहाँ पर। ये मेरी फ्रेंड और भी जितनी भी फ्रेंड्स हैं सब एक एक करके देखिए आ रहे हैं और हमें बड़ा मज़ा आ रहा है फ्रेंड्स इस तरीके से काम करने में। ये देखिए सभी अपनी साड़ियों को लहरा रही हैं और ऐसे फ्रेंड्स हम सेलिब्रेट करते हैं। तो जो जवानों की वाइफ होती है ना, जो अपने घर के कामों में उलझी रहती हैं हर समय, तो इस दिन हम मिलजुल कर उन्हें बताते हैं कि आप अकेली नहीं हैं, जिनके जवान बॉर्डर पर है उनके साथ हम हैं, कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है तो हम आपके साथ हर समय कंधे से कंधा मिला करके खड़े हुए हैं। तो इस तरीके से देखिए एक कंपटीशन हो गया, अब दूसरा पासिंग द पार्सल चल रहा है और यहाँ पर पिल्लो पास करना है और इसमें भी लास्ट में जो विनर होगा उसको प्राइज़ दिया जाएगा। तो हमें ये करवाना होता है फ्रेंड्स, तो एक एक करके हमने अपनी ड्यूटीज़ डिवाइड की थी। और यहाँ पर देखिए पासिंग द पार्सल हो गया है, अब स्टार्ट हो गया है तंबोला। और बहुत सी लेडीज़ को तंबोला खेलना नहीं आ रहा था, तो हमने एक एक को जाकर बताया कि किस तरीके से आपको नंबर्स कट करने हैं और बड़े शौक से सभी लेडीज़ खेल रही हैं और हर नंबर पे कट करने पर उनको प्राइज़ भी मिल रहा है। तो बहुत ही उनके अंदर उत्साह था कि भाई देखो हमें यहाँ प्राइज़ मिला। और यहाँ पर ये फ्रेंड्स वो हमारी प्रहरी संगनियाँ हैं जिनके हस्बैंड शहीद हो गए किसी वजह से, और इनको भी हम देखिए फ्रेंड्स फैसिलिटेट कर रहे हैं। इस दिन तो हम इन्हें बुला करके सम्मान देते हैं, बट टाइम टू टाइम हम इनसे फ़ोन पे बात करते रहते हैं कि कोई दिक्कत है तो बताइए, कहीं कोई आपको परेशानी आ रही है किसी वजह से फाइनेंशियली या कोई और, तो वो हमें बताते हैं और हम बहुत कोशिश करते हैं उनको सॉल्व करने की, क्योंकि है तो ये हमारे पार्ट ही।
Second line Tripti Yadav.
और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जितने भी विनर्स थे उनको प्राइज़ देने का काम अब शुरू हो गया है Events के बाद।
Sneha Singh.
और मैं बीच में खड़े होकर के ये वीडियो बना रही हूँ। सब पूछ रहे थे आज आप इतना वीडियो क्यों बना रही हो, तो मैंने कहा मुझे अपने व्यूअर्स को भी दिखाना है कि आज मैं कहाँ तैयार होकर के गई थी। तो यहाँ पर देखिए जो हमारी एंकरिंग कर रही है वो भी एक लेडी कांस्टेबल है और वो इस तरीके से अनाउंस कर रही है।
हमारी तो फ़ोटो ही खींची वीडियो वाली पार्ट हो नहीं पाया।
और यहाँ पर देखिए हमारी जो बेस्ट थीम से तैयार होकर आई थी, थीम फ्रेंड्स दुर्गा पूजा की थी, तो उन्होंने क्राउन जीता, उनको ताज पहनाया हमने और ये सेकंड हमारी विनर है। और लास्ट में जो हमारी सीनियर लेडी थी उन्होंने बहुत ही मोटिवेशन वाले कुछ शब्द बोले ताकि हमारी सारी प्रहरी संगनियाँ मोटिवेट हो सके। और प्रोग्राम में आने के लिए सभी का फिर हमने वोट ऑफ thanks भी किया।
सर्वप्रथम मैं कार्यक्रम में शामिल होने आई सभी वीरांगनाओं का तहे दिल से स्वागत एवं धन्यवाद देना चाहूँगी। मान के उनके कदम से कदम मिलाकर चलती है। तो आज इस मंच के माध्यम से मैं आप सभी के तप और त्याग को प्रणाम करते हुए आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ और आशा करती हूँ इसी प्रकार एक परिवार के रूप में निरंतर प्रगति की ओर अग्रसर रहें। धन्यवाद। जय हिंद।
तो यहाँ पर देखिए सभी अब लंच वगैरह कर रहे हैं, सभी अपने खाने में लगे हैं और लास्ट में फिर हमने फ़ोटोग्राफ्स वगैरह खींची क्योंकि हमें जो हमारा दिल्ली का हेड ऑफिस है वहाँ पर ये फ़ोटोग्राफ्स भेजनी होती है कि हमने किस तरीके से बाबा दिवस जो है सेलिब्रेट किया। तो यहाँ पर हमारी प्रहरी संगनियाँ कुछ ज़्यादा थी फ्रेंड्स और मंच हमारा छोटा था, तो हमने सोचा हाफ हाफ करके सभी को सेट करके फ़ोटो खींचते हैं। यहाँ पर कुछ आ गई हैं, कुछ हमने दूसरी शिफ्ट में खींची। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपके साथ कुछ इसकी स्टार्टिंग की, कुछ मिड की पिक्स वगैरह शेयर कर रही हूँ, कुछ हमने ग्रुप फोटोग्राफ्स वगैरह ली। और इस तरीके से फ्रेंड्स 18 तारीख का जो दिन था वो हमने ऐसे सेलिब्रेट किया। और फ्रेंड्स यहाँ से जाने के बाद मुझे केक का ऑर्डर भी था, तो जाते जाते मैंने कहा भैया मेरी भी एक पिक क्लिक कर दो फोटोग्राफर से। और लीजिए फ्रेंड्स अब हमारा फाइनल बाबा सॉन्ग चल रहा है, इसको मैं आपको सुना नहीं सकती फ्रेंड्स, नहीं तो इस पर कॉपीराइट आ सकता है। आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे कि बाबा सॉन्ग ऑफ बीएसएफ तो आपको सुन जाएगा, माँ की ममता सा प्यारा बाबा है हमारा। और यहाँ पर फ्रेंड्स फिनिशिंग हो गई है और मैं घर पर आ गई हूँ और मेरी हालत आप देख सकते हैं, पसीने में तर बतर। और मेरी बेटी ने गेट खोला है तो बोल रही है अभी भी हाथ में कैमरा है। मैंने कहा हाँ आज मैं वीलॉगिंग कर रही हूँ। और ये मैं आ गई हूँ घर के अंदर। तो ये था आज का फ्रेंड्स वीलॉग। जल्दी आपके साथ और भी नए नए अपने वीलॉग्स काम से रिलेटेड, मार्केट में कैसे मैं जाती हूँ, सामान लाती हूँ, वो भी शेयर करूँगी। ये वीलॉग पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के इस व्लॉग में फ्रेंड्स बस इतना ही। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया देखने के लिए और सीखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।